किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे गेहूं की फसल में यूरिया खाद को लेकर संपूर्ण जानकारी के बारे में। यूरिया खाद गेहूं की फसल में कितनी बार देना चाहिए, कितनी एकड़ में डोज रखना चाहिए, पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बात करने वाला हूं। तो दोस्तों आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी जरूर करें। जैसा कि दोस्तों यूरिया खाद एक ऐसा खाद है जिसको सभी फसलों में इसको महत्वपूर्ण योगदान होता है। अगर किसी भी फसल का अच्छी तरीके से विकास करना है, अच्छे तरीके से ग्रोथ करनी है तो उसमें यूरिया खाद देना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो हम गेहूं की फसल में यूरिया खाद के प्रयोग की बात करें तो गेहूं की फसल में दो बार यूरिया खाद देना चाहिए। दोस्तों गेहूं की फसल में पहला यूरिया खाद दूसरे पानी के साथ में देना चाहिए। जैसा कि दोस्तों आपने अगर सूखे खेत में गेहूं की बुआई की है तो पहला पानी तो आप सूखे खेत में लगा रहे हो और उसके बाद में यानी कि पंद्रह से बीस दिनों के बाद में जब आप गेहूं की फसल में दूसरा पानी लगाते हैं तो दूसरा पानी के साथ में आपको यूरिया खाद का प्रयोग करना चाहिए। यूरिया खाद आपकी फसल में गेहूं के कल्लों में ज़्यादा अधिक फुटान का काम करता है। गेहूं की फसल को एकदम कलर पे लेकर आता है, काले काले गेहूं दिखने लग जाते हैं। अगर यूरिया खाद की मात्रा की बात करें तो आपको पहले पानी के साथ यूरिया खाद की मात्रा आपको 40 से 45 किलो प्रति एकड़ प्रयोग में करना चाहिए। यानी कि जो यूरिया खाद का एक बैग आता है उसको आपको दो बीघा या एक एकड़ में प्रयोग करना चाहिए। उसके साथ में आप जब 20 से 25 दिनों के बाद जब आप गेहूं की फसल में तीसरा पानी लगाते हैं उसके बाद आप गेहूं की फसल में किसी भी प्रकार के खाद का प्रयोग नहीं करना चाहिए। वापिस जब आप गेहूं की फसल में चौथा पानी लगाते हैं उस समय पर गेहूं में पोटों में जो गेहूं की डांडियाँ होती हैं वो पोटों में आ जाती हैं। उस समय पर आपको यूरिया खाद देना चाहिए जिससे कि वो डांडिया पोटों में जल्दी से जल्दी निकल जाए। उस समय पर भी आपको यूरिया खाद की मात्रा आपको एक एकड़ में एक बैग का ही प्रयोग करना चाहिए। यानी कि कहने का मतलब आ रहा है कि यूरिया खाद आपको दो बार गेहूं की फसल में प्रयोग करना चाहिए। दोनों ही बार आपको एक एक बैग का प्रयोग करना चाहिए। यानी कि एक बीघे में दोनों बार में एक कट्टा ही यूरिया खाद का प्रयोग करना चाहिए। अगर आप ज़्यादा कट्टा अगर इस समय पर डालते हुए तो आपको ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिलता है, फ़ायदा इतना ही मिलेगा, वैसे ही यूरिया खाद की बर्बादी हो रही है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें, एक बीघे में दो बार यूरिया खाद का प्रयोग करें और एक ही बैग का दो बार में प्रयोग कर लेवे। तो इस प्रकार से आपको गेहूं की फसल में यूरिया खाद का प्रयोग करना है। गेहूं की फसल में यूरिया खाद के साथ आप जिंक सल्फेट खाद, सल्फर और बोरान, चिलेटेड जिंक जैसे खादों का प्रयोग भी इनके साथ में आप मिलाकर कर सकते हैं ताकि फूलों कलों की संख्या अधिक होवे। तो आज के वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।